अगली हम बात कर रहे हैं इसमें निर्वहन कृषि हो गई हमारी, स्थानांतरित कृषि हो गई, ठीक। चलिए, तो अभी तक हमने पढ़ ली जैविक कृषि तक। अगली बात करते हैं हम जल कृषि की। देखिए अब जल जल में पैदा होने वाली, ऐसा थोड़ा कि जल में पारिस्थितिक तंत्र कार्य नहीं करता, जल में भी बहुत ज़्यादा कार्य करता है। लेकिन जल कृषि का मतलब ये नहीं है कि हम उसमें पेड़ पौधे उगा रहे हैं। जल कृषि का मतलब है, देखिए मैंने आपको कहा था समय के साथ साथ क्या हो रहा है, भूमि बंजर होती जा रही है, लोगों ने बहुत ज़्यादा रसायनों का उपयोग कर लिया था। उसका क्या हुआ कि जो द्वाकरा है, ल्यूपिन है, इन संस्थाओं के द्वारा क्या किया, उन क्षेत्रों में लोग बाग बेरोजगार हो गए पैसे के लिए, तो उन्होंने एक योजना अपनाई कि जो खेत बंजर हो गए उनको क्या किया, गहरी खुदाई की गई। गहरी खुदाई करके मतलब पौंड तालाब का रूप दिया गया, उनमें पानी भरा गया और उनके उनको मछली के बीज दिए गए, मछली उत्पादन हुआ। और आपको पता है भारत में जो शाकाहारी हैं वो भारत के पूरे विश्व की बात करें शाकाहारी कम है, मांसाहारी लोग ज़्यादा हैं, जिसमें फ़िश बहुत खाई जाती है। तो मछली पालन करके उन्होंने एक नया व्यवसाय डेवलप कर लिया, उनको रोज़गार मिल गया और खेत का भी उपयोग। और धीरे धीरे पानी भरे रहने से क्या होगा, जो उसकी क्षमता पानी की, मिट्टी की है वो डेवलप हो जाएगी। तो भविष्य में हो सकता है कि वहाँ पे जो खेती आसपास के खेतों को वहाँ उससे क्या मिल जाए, सहयोग मिल जाए। तो जलीय कृषि का मतलब हो गया ऐसे क्षेत्र, जलीय कृषि जैसे मछली उत्पादन करना है, मछली उत्पादन करना। इसके अलावा आपको बता दूं मोती, मोती भी पैदा किए जाते हैं उन्हीं फिश में, सीपों के माते, शंख, शंख हैं, सीप हैं आदि। इस प्रकार की जलीय कृषि में इनका उत्पादन विशेष रूप से किया जाता है। और मछलियों में भी जैसे आपने झींगा मछली का बहुत सुना होगा, झींगा मछली का उत्पादन है, शंख है इनका, शैवाल का है। ये ज़्यादातर कहाँ किए जाते हैं, नदी के पास, झरनों के पास, तालाबों के पास। तो ये भी एक प्रोडक्शन का तरीका है। ये भी क्या किसके लिए किया जाता है, व्यापार के लिए। देखिए घर के लिए तो हम नहीं करेंगे ना, इतनी ज़रूरत नहीं है। तो इससे भी क्या हो रहा है, एक तरीके से मुद्रा कमाने का है। तो जल कृषि को आप समझ जाइए, तालाब, नदी, जो पोखर है उनके जो कृषि की जाती है उसको हम क्या कहते हैं, जलीय कृषि कहते हैं। इसमें बस ये ध्यान रखना है आपको, जलीय कृषि में अगर आपको कभी ऑप्शन भी आए या सिंपल भी आप लिखें, उभयचर नहीं लिखने। इसमें उभयचर शामिल नहीं होते हैं। उभयचर का मतलब ऐसे जीव जो जल और स्थल दोनों पे रहते हैं, जैसे अपना मगरमच्छ है, घड़ियाल है, आ, वो है कछुआ है, ये इसमें शामिल नहीं होंगे इस खेती में। इस खेती में जो मैंने लिखे हैं सिर्फ ये शामिल होंगे। मतलब आप ये समझ जाइए जो भी उभयचर है वो इस जलीय कृषि के अंतर्गत नहीं आएगा। तो ये आपको विशेष रूप से आपको मेंशन कर देना है, ठीक है। जलीय। अब आ जाते हैं एक्वानोनिक। आपने एक्वेरियम देखे होंगे घरों में, कई घरों में ऐसे कांच के बने होते हैं और इसके अंदर ये पानी भरा होता है। इस पानी में क्या होती हैं, फिशें होती हैं अपनी, ऐसे फिश, ठीक, फिश हैं ये सारी की चीज़ें, ये फिशेस हैं। और इन मछलियों को, मछलियाँ जब दाना खाती हैं तो वो मल भी तो गिराएंगी, तो इसमें बहुत सारा इनका क्या आ जाता है, मल आके गिर जाता है, तो मछली पालन तो हो ही रहा है। अब इस पानी में घुल गया ना, अब इसी पानी से एक पाइप लिंक कर दिया जाता है, क्योंकि ये अपने आप में एक खाद तैयार करता है, जलीय खाद। इस पाइप के माध्यम से उसको ऊपर, इसी के ऊपर एक शीट लगा दी जाती है, स्ट्रॉन्ग शीट, ठीक है, और इस पानी को, इस खादपूर्ण पानी को इस पाइप के माध्यम से इस सतह पे छोड़ा जाता है। और इस पे क्या लगा दिए जाते हैं, जो जल में पैदा होने वाली वनस्पति है। अब ये हम नहीं कहिए कि सब्जी और टमाटर मटर ये ये नहीं उगेगा, जल में जो पैदा होने वाली वनस्पति हैं, जो पानी से उगती हैं, उस प्रकार की वनस्पति इसमें या छोटे-छोटे शैवाल हैं, उनका उत्पादन किया जाने लगा है। और आपको एक बात बता दूं, सबसे अच्छी बात कि सबसे पहले इस, इसको किचन, किंडर गार्डन या किचन कृषि भी कहते हैं, एग्रीकल्चर। और भारत में सबसे पहले ये जो शुरू किया गया था गुरुग्राम, गुरुग्राम जिसको आप गुड़गांव के नाम से जानते थे, गुड़गांव के नाम से हम जानते थे, अब लेकिन उसका नाम किया गया है गुरुग्राम, जो कि यूपी वाले क्षेत्र में, वहाँ से इस टेक्नोलॉजी, मतलब आपने मछलियाँ भी पाल ली, मछलियाँ जो अपना मल निकाल रही हैं वो पानी में घुल गया, एक तरीके की खाद डेवलप हो गई, और उसी से उन्होंने उसका पानी ऊपर डाल के क्या कर ली, वनस्पति लगा ली, कौन सी, जलीय वनस्पति। तो दो लाभ हो गए जैविक रूप से। तो इस प्रकार के वर्तमान में बहुत डेवलप की जा रही है घरों में, क्योंकि मैं आपको बता दूं इस प्रकार की जो वनस्पति पैदा होती है उसमें प्रोटीन बहुत अच्छा होता है। किचन गार्डनिंग की अवधारणा से निकाली गई थी <clears throat> जिसमें मछली और पौधे एक साथ वृद्धि करते हैं। बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी और अपने भारत की है। पौधे को सहायता देने के लिए देखिए तो टैंकों के किनारों पे थर्मोकोल शीट लगा देते हैं, जिससे क्यारियां बन जाती हैं। क्यारियों में क्यारियां तैयार करनी है वो बन जाती है इसमें, ठीक है। उर्वरकों की कोई आवश्यकता ही नहीं है, जो वो पानी में मिला हुआ है पारंपरिक रूप से उसी का उपयोग कर लेते हैं, ठीक है। तो ये कौन सी कृषि हो गई अपनी, एक्वापोनिक कृषि। सबसे कौन सी कृषि है अपनी, एक्वापोनिक। एक्वेरियम में दो तरीके की हो गई। अब अपनी आ जाती है हमारी सहकारी कृषि। सहकारी कृषि देखिए, आपने सहकारी बैंक सुने होंगे, जो अपने लाभ के लिए दो लोग मिलके, चार लोग मिलके किसी तरीके की संस्था स्थापित करते हैं, वो क्या हो जाती है हमारी सहकारी कृषि। इसमें दो तीन लोग मिलके, दो लोग, तीन लोग, चार लोग, वो डिपेंड करता है आपका पूंजी निवेश कितना है या आप उसमें सहयोग मात्र किस तरीके का कर रहे हो। इसमें आपस में मिलकर क्या कहते हैं, व्यावसायिक संगठन बना लेते हैं कोई भी, और भूमि पे कृषि काम करते हैं। और भूमि पे कृषि काम कैसे करते हैं, ऐसा नहीं है इसमें मान लीजिए सहकारी कृषि में दो लोग मिल गए, ये दो लोगों ने मिला, खेती शुरू करी। अब खेती का जो उत्पादन होगा कुछ तो बेचेंगे और कुछ क्या करेंगे, अपने अपने उपयोग के लिए रखेंगे के लिए। अब इसमें क्या हो गया, अगर मान लीजिए हमें सौ प्रतिशत उत्पादन मिला है तो दोनों में कितना कितना हो जाएगा बंटवारा, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का। अगर इसमें चार लोगों को सहयोग होता है तो चार को पच्चीस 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 चार बढ़ जाते। अगर पाँच का होता या छः का होता तो तैंतीस पॉइंट तीन, तैंतीस पॉइंट तीन ऐसे करके बढ़ जाते। तो जितने आप उसमें लोग मिलेंगे, जिसका जितना निवेश, अब ये तो हो गया अगर सबने कॉमन मिलाई, ज़मीन भी एक की है, किसी ने पैसा दिया, तो उसमें अगर किसी का निवेश ज़्यादा है तो उसका परसेंटेज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। आपका सबसे अच्छा उदाहरण है तो बैंकों में सहकारी बैंक कई बार खुल, खुले हुए हैं हमारे जगह, यूनियन बैंक है, नाबार्ड बैंक है, इस तरह ये क्या है, सहकारी बैंक। इसी तरीके से ज़मीन पे कार्य हो जाते हैं। तो इस प्रकार की कृषि सब में बंटवारा होता है। जो भी उपज बेचने से पहले तो अपने घर के लिए थोड़ा बहुत जो चाहिए, उसके बेचने के बाद जो भी पैसा आएगा उसमें जो भी जिसने जितना परसेंटेज लगाया उसके अकॉर्डिंग उनको उसका फल मिल जाएगा। तो ये एक ऐसी कृषि हो गई हमारी सहकारी कृषि। ठीक है, सहयोग से, सीधी सी बात है, क्या करते हैं, सहयोग से संस्था स्थापित कर कृषि कार्य करना। ठीक है, सिंपल सी बात है ये तो। अब आ जाते हैं हमारी समुद्री शैवाल कृषि। कृषि देखिए, समुद्र में बहुत सारे शैवाल होते हैं, फिशेज होते हैं। मैंने कहा था पूरा का पूरा पारिस्थितिक तंत्र जितना आपको ज़मीन पे दिखाई देता है उससे कई गुना ज़्यादा समुद्र ज़्यादा है। तो उसमें समुद्री के देखिए शैवाल भी एक तरीके की क्या है, वनस्पति है, जिसका जो हम उपयोग करते हैं औषधि है, व्यवसाय है, खाने के रूप में किया जाता है। इसमें जो समुद्री शैवाल होता है उसकी सबसे अच्छी विशेषता है इसमें विटामिन बहुत अच्छ, विटामिन और खनिज बहुत होते हैं। इसमें जो शैवाल क्या है, एक तरीके की क्या है, ये वनस्पति ही है। और इसमें क्या बहुत अच्छा होता है, इसमें खनिज एंड विटामिन, विटामिन से भरपूर होता है। और इसमें एक और चीज़ आपको बहुत अच्छी बताऊं कि जो क्लोरेला शैवाल है, जब अंतरिक्ष में जो यात्री जाते हैं तो वो अपने खनिजों के विटामिन्स की पूर्ति करने के लिए इसी को खाते हैं। हल्का होता है, स्टोरेज हो जाता है, तो वहाँ पे जो वो अपनी आपूर्ति करते हैं वो इस समुद्री शैवाल कृषि का जो एक विशेष प्रकार का मैं आपको नाम और बता रही हूँ, उसको कहते हैं हम क्लोरेला नामक शैवाल। क्लोरेला नामक शैवाल कहाँ यूज़ होता है? अंतरिक्ष में यात्रियों के भोजन के लिए। बहुत अच्छा है वनस्पति का नाम करेला से याद कर लेना, क्लोरेला। प्रोटीन युक्त होता है। भारत में अगर बात करें कहाँ कहाँ होता है तो कच्छ की खाड़ी है, मन्नार की खाड़ी है, मतलब जितने भी खाड़ी क्षेत्र हैं, कच्छ की खाड़ी का क्षेत्र है आपका ये, तो अपने यहाँ हो जाती है, मन्नार की खाड़ी के क्षेत्र में यहाँ होती है, उड़ीसा के पास तटवर्ती चिल्का झील के पास वाले इलाके में होती है। तो जहाँ जहाँ खाड़ी और लक्षद्वीप, लक्षद्वीप वाले इलाके में भी बहुत अच्छी होती है, लक्षद्वीप में। तो इन क्षेत्रों में क्या होती है हमारी एक दो तीन चार पाँच क्षेत्रों में। तो अब इसका डेवलपमेंट देखिए अंडमान निकोबार की तरफ भी किया जा रहा है। इस कृषि का डेवलपमेंट कहाँ किया जा रहा है? अंडमान निकोबार की तरफ भी किया जा रहा है। तो दोनों अपने द्वीपीय क्षेत्र, इसके अलावा मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, उड़ीसा के चिल्का झील के पास का क्षेत्र, वहाँ पे इसका डेवलपमेंट किया जा रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैंने आपको बता दिया इंपॉर्टेंस इसकी कितनी ज़्यादा है। इसके अलावा देखिए इसका ईंधन के रूप में भी उपयोग होता है ए, और कैंसर के इलाज, कैंसर के इलाज में इसका बहुत वर्तमान में उपयोग किया जा रहा है, इसीलिए बहुत कॉस्टली भी बिकती है। तो मनी भी मिल रही है, इलाज भी हो रहा है। इसके अलावा सौंदर्य प्रसाधकों में इसका उपयोग हो रहा है, क्योंकि जहाँ खनिज लवण है, जाहिर सी बात है स्किन के लिए खनिज लवण मतलब स्किन ग्लोइंग, आपकी स्किन के लिए काम हो रहा है। तो ये हो गई हमारी कौन सी आ, समुद्री शैवाल कृषि। अगली बात करें हम संविदा कृषि की। संविदा कृषि देखिए, संविदा कृषि का मतलब हो गया किसी संस्था के द्वारा किसी व्यक्ति या आ, किसी दूसरी छोटी संस्था को निर्धारित करना। जैसे मान लीजिए इसका उदाहरण हम किसी भी कृषि का ले सकते हैं। किसी के पास खेत है, ले खेत है तो मान लीजिए किसी संस्था को, किसी विशेष बड़ी संस्था को उससे आलू लेना है, तो वो क्या करेगी, उस व्यक्ति को जिसके पास खेत है, तो कहता है खेत तुम रखो, बाकी की सारी चीज़ मैं प्रोवाइड कराएं, हम हमारी कंपनी प्रोवाइड करेगी, आपको अच्छे बीज देगी, आपको पूंजी निवेश करेगी, सिंचाई के साधन उपलब्ध कराएगी, आपको टेक्नोलॉजी उपलब्ध कराएगी, इवन आपने जो भी प्रोडक्शन किया है वो आपको कहीं लेके नहीं जाना, कंपनी के खुद आके उस सामान को आपसे लेके जाएंगे, तो आपका आपके खेत से ही माल बिक जाएगा। इस प्रकार की खेती को क्या कहते हैं हम, संविदा। मतलब उन्होंने सारा खेत सिर्फ किसान का है, बाकी की सारी चीज़ कौन दे रहा है, कंपनी दे रही है। देखिए इसका उदाहरण है भारत मैकडोनाल्ड, आपने सुना है मैकडोनाल्ड के पिज़्ज़ा हैं, बर्गर्स हैं, चिकन आइटम्स हैं। तो जो पिज़्ज़ा में या बर्गर में जो आलू चाहिए होता है तो वो ये लेते हैं, या फिर इसके लिए अपने मक्का चाहिए होता है, तो जिन क्षेत्रों में इसका उत्पादन अच्छा होगा वहाँ से इनको ये प्रोडक्शन लेते हैं। तो लेकिन उसमें एक सीमा होती है, जैसे कि जो आपका अच्छा बीज दे रहे हैं, अच्छी आपको टेक्नोलॉजी दे रहे हैं, आपको अच्छी सुविधाएं दे रहे हैं, तो उत्पादन भी क्या होगा अच्छा। लेकिन वो सारा उत्पादन उन्हें निश्चित समय पे, ये नहीं पैसा तो आप ले रहे हो और आप काम करके नहीं दोगे तो ऐसा नहीं होता, उसका पूरा एग्रीमेंट होता है, एग्रीमेंट के तहत वो काम करते हैं, निश्चित समय पे पूरी फसल उठा के वो किसको, उस कंपनी को जिसने उसको निवेश किया है वो दे देते हैं। तो इस प्रकार की खेती क्या होती है, हमारी संविदा कृषि के नाम से जानी जाती है। भारत के कई राज्यों में, एमपी में होती है, हिमाचल में की जाती है इस प्रकार की संविदा कृषि। वर्तमान में इसकी तरफ काफ़ी लोगों का रुझान बढ़ रहा है, क्योंकि इसमें सब सिर्फ खेती तो देना है, तो इसी के आधार पे ये काम शुरू किया जा रहा है। जैसे हिमाचल में आलू है, छत्तीसगढ़ का पत्ता गोभी है, तो इस प्रकार की विधि से किया जाता है। शुष्क भूमि कृषि, नेक्स्ट अगर हम बात करें शुष्क भूमि कृषि की, अगली बात करते हैं हम शुष्क भूमि कृषि। शुष्क भूमि कृषि का मतलब जहाँ वर्षा वर्षा पिचहत्तर सेंटीमीटर से कम हो। जब पानी की कमी है तो किसके माध्यम से की जाएगी, सिंचाई के माध्यम से। अब सिंचाई भी तो तब की जाएगी जब वहाँ पे आसपास नहरें हों, नदियाँ हों या भूमिगत जल, आजकल तो सभी चीज़ बहुत कम है, भूमिगत जल स्तर धीरे धीरे गिरता जा रहा है, बारिश इतनी हो रही नहीं तो नदियों में भी पानी की कमी है। तो इन क्षेत्रों में क्या होता है कि कम पानी में अच्छा उत्पादन लिया जाए तो उसके लिए कई पद्धतियाँ अपनाई जाती हैं, जैसे फव्वारा विधि, बूंद बूंद सिंचाई विधि, जिसे ड्रिप ड्रिप लैंगिंग सिस्टम भी कहते हैं। तो ऐसी विधि जिनके माध्यम से पानी क्या होता है, नमी बनी रहे। देखो जब जब ज़्यादा पानी डालते हैं खेतों में तो वाष्पीकृत हो जाता है। इसमें क्या होता है, फव्वारे के माध्यम से धीरे धीरे या पाइप डाल देते हैं, उनमें छेद होते हैं जगह जगह। <clears throat> ऐसे ये मान लीजिए खेत है, इसमें यहाँ पाइप बिछा दें और उनमें जगह जगह खेत होगा, पानी निकलेगा तो रिस रिस के जाएगा, तो नमी बनी रहेगी और वाष्पीकरण कम होगा, तो इससे क्या होगा, उत्पादन अच्छा मिलेगा। भारत के 22 प्रतिशत से ज़्यादा जो क्षेत्र हैं वो शुष्क भूमि क्षेत्र के अंदर आते हैं, जिसमें राजस्थान तो आपका हमारा सबसे पहले आता है, क्योंकि राजस्थान में तो 25 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में। इस क्षेत्र में होने वाली जो खेती होती है वो ज़्यादातर होते हैं मोटे अनाज, जैसे बाजरा है, ज्वार है, गेहूँ है, चना है। इस तरीके के जो मोटे अनाज होते हैं वो इन क्षेत्रों में बहुत उत्तम किस्म के होते हैं। इसके अलावा राजस्थान के अलावा पंजाब है, हरियाणा है, इस क्षेत्र में ऐसा नहीं है कि बस सिर्फ राजस्थान ही आता है, इसमें गुजरात आ जाता है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, ये सभी आ जाते हैं। जिसमें क्या करते हैं, वर्षा जल को इकट्ठा करते हैं। जैसे आपकी राजस्थान में भी पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा बनाई गई एक विधि काफ़ी फेमस है, या पोखर पौंड पोखर बना के उनको पानी को सुरक्षित रख लेते हैं। इससे क्या होता है, भूमि विकास किया जाता है और क्या पानी को आकर्षित करने के लिए वृक्षारोपण किया जा रहा है, ताकि जो ग्रीनरी है उससे जो बाष्पीकृत वो प्रक्रिया होगी तो उसके माध्यम से क्या होंगे, बादल आकर्षित हो गए तो पानी की आवाक बढ़ सके। तो वृक्षारोपण भी इन क्षेत्रों में ज़्यादा से ज़्यादा किया जा रहा है कि किस लिए, कि बाष्पीकरण कम से कम हो सके। कई फ़ायदे हैं वृक्षारोपण करने के, तो ठीक है। पशुधन विकास किया जा रहा है जिससे चारे की हो जाए। इसके लिए आपको बता दूं, भारतीय सूखा खेती अनुसंधान परियोजना ये है अपनी बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में है, ठीक है, जहाँ पे मिट्टी के अनुसार उसमें कौन सी फसल अच्छी हो सकती है, कौन अच्छी टेक्नोलॉजी का अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए किया जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई हमारी शुष्क कृषि पद्धति। अगली हम बात करें ट्रक फार्मिंग। ट्रक फार्मिंग का नाम आते ही सीधी सी बात है, इसमें ट्रक फार्मिंग जो शब्द है ये लिया गया है अमेरिका से। ट्रक फार्मिंग, ठीक है, कहाँ से लिया गया? अमेरिका से लिया गया। ट्रकों के माध्यम से चीज़ों को एक स्थान से दूसरे स्थान, और इसमें विशेष रूप से क्या होती हैं, फल, सब्जियां और फूल, इनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए ट्रकों के माध्यम से क्या होता है, एक स्थान से ये सारी चीज़ों का लेन देन होता है, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, ट्रक फार्मिंग। तो इस प्रकार टोटल हमारी कितनी प्रकार की कृषि हो गई, चौदह प्रकार की कृषि हो गई है, और मैंने सबका आपको मीनिंग बता दिया। लेकिन कुछ कृषि के प्रकार हैं, जैसे मैंने कहा था स्थानीय कृषि को स्थान स्थानीय नाम अलग अलग, स्थानांतरित कृषि के स्थानीय नाम अलग अलग हैं। ऐसे ही कृषि के कई प्रकार भी हैं, तो उनके बारे में मैं भी आपको बता दूं। आपने नाम सुने होंगे सेरीकल्चर, एपीकल्चर, विटीकल्चर। तो देखिए है इसमें सेरीकल्चर, एपीकल्चर, ठीक है, नाम बता रही हूँ फिर इनके मतलब बता दूंगी। सेरीकल्चर, एपी, वीटीकल्चर, ये कुछ नाम तो आपने सुने ही हुए हैं, ऐसा नहीं है कि आज ही आज ही बता रही हूँ। फ्लोरीकल्चर है, वर्मी कल्चर है, और ये आपको याद होने ही चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि नहीं हमने पढ़े, कई बार हम गलती भी कर जाते हैं। पॉमी कल्चर है, ओलरी कल्चर है, नाम ध्यान से और फिर इनके मतलब भी हम समझ लेंगे। पीसी कल्चर, हॉर्टिकल्चर, पहले इनके बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि फिर मैं इनके आगे लिखूंगी तो उसके हमें मायने भी पता होना चाहिए। जगह दो तो एरोपोनिक्स भी रह गए, हाइड्रोपोनिक्स रह गया। चलिए, जो सेरीकल्चर है वो होता है हमारा रेशम के कीट पर, रेशम कीट, इसमें रेशम के कीड़े पाले जाते हैं जिनको लूम कहते हैं। और आपको बता दूं रेशम बनना बनने की प्रक्रिया अगर आपने नहीं देखी हो, शहतूत के पेड़ पर और अशोक के पेड़ पे विशेष रूप से कीड़े लगते हैं लंबे लंबे, इनको एकत्रित किया जाता है और उनको खौलते पानी में डाल दिया जाता है कीड़ों को, क्योंकि उनके अंदर एक विशेष प्रकार की लार सी निकलती है। जब एक खौलते पानी में डाल देते जाते हैं तो उसमें से वो लार्वा निकल आता है, उसको खींच खींच के क्या बनाया जाता है, रेशम। तो कीड़ों को मार के ये रेशम बनाया जाता है, इसे कहते हैं सेरीकल्चर। नेक्स्ट बात करें एपीकल्चर, तो एपीकल्चर आपने जगह जगह मधुमक्खी पालन देखे होंगे, बक्से रखे रहते हैं मधुमक्खी पालन। और आपने अपने क्षेत्र में देखा होगा सरसों के खेत के आसपास एक वाइट कलर के बॉक्स लगा देते हैं जहाँ से मधुमक्खियाँ उड़ के जाती हैं, रस लेके आती हैं और उसमें घुस जाती हैं तो शहद बनता है। आजकल तो क्योंकि वो भी नहीं सुविधा रही है तो कई लोग तो चीनी का घोल डाल के बना लेते हैं, तो वो शुद्ध नहीं होता है। लेकिन एपीकल्चर मतलब मधुमक्खी पालन से रिलेटेड है। विटीकल्चर की बात करें तो अंगूर उत्पादन, फ्लोरीकल्चर फलों का उत्पादन, जितने भी फलों का प्रोडक्शन हो रहा है वो अपना किसमें आ जाता है, फ्लोरीकल्चर में आ जाता है। वर्मी कल्चर में केंचुआ, वर्मी तो वर्मी कंपोस्ट मैंने कहा केंचुआ खाद के लिए भी उपयोग होता है केंचुए के उत्पादन से। पॉमी कल्चर ये भी फलों से है। तो देखिए फ्लोरी और पॉमी दोनों फलों के उत्पादन से, आपको वो फूलों का है ये फलों का है, दोनों में अंतर देख रहे हैं, कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। ऑलरीकल्चर ये सब्जियों के उत्पादन से है, ठीक है। ये आपको याद करने हैं इसीलिए लिख रही हूँ, ऐसा नहीं है कि आपकी बुक में दूर दूर दिए गए हैं, लेकिन मैं एक संग लिख रही हूँ। पीसी कल्चर मछली, मैंने आपको जलीय कृषि बताया था ना, वो वाला पीसी कल्चर। हॉर्टिकल्चर ये हो गया बागवानी, ठीक है। तो कई चीज़ें तो आपको मेंशन मैं कर चुकी हूँ खेती के माध्यम से। एक है एरोपोनिक्स, बहुत अच्छा है, इसको देखना, एरोपोनिक्स अच्छा है इसलिए आपको याद रखना। हवा में पौधे उगाना, हवा में पौधे उगाना। अब तो कहेंगे मैडम हवा में पौधे कैसे उगेंगे? बिल्कुल उगेंगे। गमलों को टांग नहीं देते जगह जगह जहाँ स्पेस कम होता है, टांग के करके वो जो प्रक्रिया होती है उसे कहते हैं हम एरोपोनिक्स की प्रक्रिया, ठीक है, हवा में पौधे उगाना। एक होता है हमारा हाइड्रोपोनिक्स, जलीय कृषि बताई थी, ये उसी का उदाहरण है, जल में पौधे उगाना। तो आपका जो जलीय कृषि है या एक्वापोनिक्स मैंने आपको बताई थी, ये उसी से रिलेटेड है, तो ये भी आपको याद करने हैं। तो इस तरीके से अभी तक जो भी मैंने आपको बताई हमारे भारत में कौन-कौन सी कृषि हो रही है विश्व स्तर पे, मैं भारत को रिलेट करके ही बता रही थी आपको। तो भारत में टोटल चौदह प्रकार की कृषि होती है। मैंने फिर कृषि में किसको स्थानीय नाम दिया था, किस किस कृषि को किस नाम से जाना जाता है, ये भी आपको याद करना है। अगला टॉपिक जो हमारा है।